Hello student, welcome to Amresh Vishwakarma YouTube channels. और आज हम लोग language of chemistry part 2 आपके लिए लाए हैं। तो language of chemistry part 2 में हम सबसे पहले देखेंगे कि टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल क्या होता है। ये टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल किसे कहते हैं? टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल जो होता है जिसमें एटम की संख्या 4 होनी चाहिए। तो एटम की संख्या 4 है किसी मॉलिक्यूल्स में तो उस मॉलिक्यूल को बोलेंगे टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल। जैसे फास्फोरस, फास्फोरस को हम लोग दिखाते हैं पी फोर से, तो पी के पास कितने एटम्स हैं? 4 एटम्स हैं, तो फास्फोरस को कहेंगे टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स। इसके बाद स्टूडेंट हम लोग देखते हैं वो है octa, octa atomic molecules. Octa atomic molecules क्या है? तो ऑक्टा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स में आप देखिए कि नाम से ही क्लियर है कि ऑक्टा का मतलब हो गया 8। इसमें ऑक्टा एटॉमिक मॉलिक्यूल्स वो मॉलिक्यूल्स होता है जिसमें एटम की संख्या कितनी होनी चाहिए? 8 एटम होना चाहिए। जैसे सल्फर, सल्फर को हम लोग कैसे, अ, डिनोट करते हैं? एस एट से। और सल्फर के पास 8 एटम होता है, इसलिए सल्फर जो है कैसा मॉलिक्यूल्स है? सल्फर जो है ऑक्टा एटॉमिक मॉलिक्यूल है। इसके बाद हम लोग स्टूडेंट देखेंगे सिंबल के बारे में पढ़ेंगे। तो एलिमेंट का सिंबल अलग-अलग, अ, लोगों ने अलग-अलग तरह से एटम का सिंबल दिया। सबसे पहले हम लोग मॉडर्न पढ़ेंगे, मॉडर्न सिंबल के बारे में स्टडी करेंगे कि अभी जो हम लोग हाइड्रोजन का एच और कार्बन का सी, मैग्नीशियम का एम जी, ये सब क्या है? ये मॉडर्न सिंबल है ऑफ द एलिमेंट, ठीक है। तो सिंबल है क्या? सिंबल किसी एलिमेंट का ब्रीफ एब्रिविएशन होता है, छोटा रूप होता है। अब पूरा हाइड्रोजन ना लिखकर हम इसके लिए एच कर दिए, यानी कि एलिमेंट का हम एब्रिविएशन कर दिए, छोटे उसके नाम को छोटा कर दिए, तो सिंबल बन जाएगा। तो मॉडर्न सिंबल जो है तो वो किसने दिया? मॉडर्न सिंबल ने जो है ना जॉन्स जैकब बर्जिलियस साहब ने मॉडर्न सिंबल दिया, कब? 1814 में, ठीक है। इसके बाद हम लोग एंशिएंट सिंबल भी स्टडी करेंगे, पर लेकिन सबसे पहले हम लोग मॉडर्न सिंबल के बारे में स्टडी करेंगे। उसके बाद एंशिएंट सिंबल क्या थे उसका स्टडी करेंगे और कौन-कौन से, अ, लोगों ने क्या, क्या, क्या दिया था, अ, आपका एंशिएंट सिंबल्स। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं modern symbols for elements. Modern symbol for elements को, अ, जो है ना बर्जिलियस साहब ने दिया था इसको। तो उनके अनुसार अगर चले हम लोग तो उन्होंने कुछ इस तरह से मॉडर्न सिंबल को तैयार किया था कि किसी भी एलिमेंट का जो इंग्लिश नेम होता है उसका पहला लेटर लेकर उन्होंने तैयार किया था सिंबल। जैसे हाइड्रोजन तो पहला लेटर इसका ले लिया गया एच, तो यहाँ एच कर दिया जाए, तो उस तरह से तैयार किया गया था। जैसे कार्बन तो पहला लेटर लेकर इसका सी। तो किसी एलिमेंट के इंग्लिश नेम का फर्स्ट लेटर लेकर भी हम लोग सिंबल तैयार कर सकते हैं, जैसे हाइड्रोजन का एच, कार्बन का सी।
दूसरा रूल क्या है, आप देखेंगे कि इंग्लिश नेम का, किसी एलिमेंट के इंग्लिश नेम का कोई दो लेटर, लाइक मैग्नीशियम का हम लोग एम जी ले लिए, कार्बन का हम लोग, कैल्शियम का हम लोग सी ए ले लिए। अगर कैल्शियम का सी लेते तो कार्बन का भी सी होता है, कैल्शियम का सी, फिर तो अंतर, ये फिर तो डिफिकल्टी हो जाती कि भाई सी कार्बन का भी या सी कैल्शियम का भी। तो उस चीज से बचने के लिए, कंफ्यूजन को दूर करने के लिए एलिमेंट के इंग्लिश नेम के जो है ना, एलिमेंट के इंग्लिश नेम के दो लेटर को लिया जाना लगा। जैसे कैल्शियम का सी है तो कंफ्यूजन दूर हो गया, C for carbon, C A for calcium. इसके बाद हम लोग देखेंगे कि कुछ एलिमेंट थे जिनके सिंबल जो है उनके लैटिन नेम से लिए गए थे, ठीक है ना, लैटिन लैंग्वेज से। जैसे सोडियम को लैटिन लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, नेट्रियम बोलते हैं, ठीक है। सोडियम को लैटिन लैंग्वेज में नेट्रियम बोलते हैं, तो इसलिए सिंबल इसका वहाँ से लिया गया, ठीक है ना। तो सोडियम का सिंबल एन एन है। पोटेशियम को लैटिन लैंग्वेज में कैलियम बोलते हैं, इसलिए इसका सिंबल क्या हो गया, के हो गया। आयरन का लैटिन लैंग्वेज में फेरम बोलते हैं, इसलिए इसका सिंबल एफ ही हुआ। एंटीमनी का एस्टीबियम, इसलिए इसका एस बी हुआ, ठीक है। कॉपर का जो होता है क्यूप्रम होता है, इसलिए इसका सिंबल क्या हो गया, शीयू हुआ। फिर हम लोग देखते हैं गोल्ड। गोल्ड को लैटिन लैंग्वेज में ऑरम बोलते हैं, तो उसका सिंबल ए यू होगा। लेड का प्लम्बम, प्लम्बम, तो इसलिए इसका सिंबल पी बी हुआ। मर्क्यूरी का हो गया हाइड्राजीरम, इसलिए इसका एच जी हो गया, हाइड्राजीरम एच जी हो गया। और ये मरकरी का जो नेम जो है वो ग्रीक नेम से लिया गया है, ठीक है ना। मरकरी का हाइड्राजीरम जो वर्ड है ये ग्रीक वर्ड है, ग्रीक कंट्री का वर्ड है, वहाँ से इसका सिंबल लिया गया है। सिल्वर का अर्जेंटम तो ए जी हो गया इसका। टीन का स्टेनम तो एस एन हो गया। और टंगस्टन का जो होता है वुल्फ्रेम होता है, ठीक है ना। और वुल्फ्रेम जो है वर्ड कहाँ का है, ये जर्मन वर्ड है, तो इसका सिंबल जर्मनी जर्मन वर्ड से लिया गया है और इसके लिए हम लोग सिंबल में डब्ल्यू इस्तेमाल करते हैं। तो थर्ड रूल में ये हमने देखा कि बहुत सारे एलिमेंट हैं जिनका सिंबल लैटिन लैंग्वेज से, ग्रीक लैंग्वेज से और जर्मन लैंग्वेज से लेकर मिलकर बनाया गया है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट हैं जिसका सिंबल जो है साइंटिस्ट के नेम के बेस पर भी हुआ है। जिस साइंटिस्ट ने जिसको खोजा है उसके आधार पर उसका सिंबल हो गया है। लाइक यहाँ अगर हम लोग देखें <clears throat> तो जो फोर्थ रूल है उसमें यह है कि according to the names of scientist, जिस साइंटिस्ट ने जिस एलिमेंट को खोजा तो उन्हीं के नाम पर उस एलिमेंट का सिंबल भी बन गया। जैसे क्यूरियम, तो मैडम क्यूरी ने इसको ढूंढा था, इसलिए इसका सिंबल क्यूरियम, क्यूरियम हो गया, पूरा नेम क्यूरियम हो गया और इसका सिंबल जो होगा कैपिटल सी स्मॉल एम होगा। फिर अल्बर्ट आइंस्टाइन साहब ने जो ना एक एलिमेंट ढूंढा था जिसको हम लोग बोला जाता है आइंस्टेनियम बोलते हैं, इसका सिंबल ई एस हो गया, इसका सिंबल ई एस हुआ।
उस तरह से हम लोग देखें फर्मियम फर्मियम एनडी को फर्मी ने ढूंढा था, इसलिए इसका नाम फर्मियम पड़ा और सिंबल एफ़ एम हुआ। नोबेलियन अल्फ्रेड नोबल ने ढूंढा था इसको, इसलिए नाम इसका एनओ सिंबल हुआ और नाम पड़ा नोबेलियन। और मेंडलिफ मेंडलिफ ने भी एलिमेंट ढूंढा था, जिसको बोलते हैं मेंडलिवियम, और इसका जो सिंबल हो गया वो एमडी हो गया। तो अलग अलग साइंटिस्टों ने एलिमेंट को ढूंढा तो उस तरह से उनके नाम के आधार पर एलिमेंट का नाम पड़ा और सिंबल भी उसी के अनुसार हुआ। अब हम लोग स्टूडेंट फाइव देखते हैं। बहुत सारे ऐसे एलिमेंट थे जिस कंट्री में वो ढूंढा गया या जिस लेबोरेटरी में वो डिस्कवर किया गया, उसके नाम पर उसका नाम पड़ा। लाइक बर्केलियम जो है वो बर्कले सिटी में, बर्कले सिटी में ढूंढा गया तो इसलिए उसका नाम बर्केलियम हुआ और उसका सिंबल बीके हुआ। यूनिवर्सिटी ऑफ़ कैलिफ़ोर्निया में ढूंढा गया था कैलिफोर्नियम एलिमेंट तो सिंबल सी एफ़ हुआ। पोलैंड में ढूंढा गया था पोलोनियम एलिमेंट तो सिंबल पीओ हुआ। तो जिस कंट्री में या जिस लेबोरेटरी में एलिमेंट की खोज हुई तो उसके आधार पर उसका नाम पड़ा। अमेरिका में ढूंढा गया एलिमेंट को अमरेशियम कहा गया एएम हुआ। रसिया में ढूंढा गया एलिमेंट को, है ना, रुथेनियम कहा गया आर यू इसका सिंबल हुआ। और जर्मनी में ढूंढा गया एलिमेंट को जर्मेनियम कहा गया, इसलिए जी इसका सिंबल हुआ। तो ये हो गया कि एलिमेंट का नाम उनके कंट्रीज़ और लेबोरेटरी के बेसिस पर भी रखा गया, जहाँ वो डिस्कवर किए गए। इसके अलावा देखेंगे बहुत सारे ऐसे एलिमेंट हैं जिनका नाम प्लेनेट के नाम पर रखा गया, उनका सिंबल भी उसी आधार पर तैयार किया गया। जैसे यूरेनियम, तो ये यूरेनस प्लेनेट के नाम पर रखा गया। नेपच्यूनियम, वो नेपच्यून प्लेनेट के नाम पर रखा गया। प्लूटोनियम प्लूटो प्लेनेट के नाम पर रखा गया। हालाँकि प्लूटो अभी प्लेनेट के रूप में नहीं है, उसको प्लेनेट की लिस्ट से हटा दिया गया है 2006 में। तो यूरेनियम का सिंबल यू, नेपच्यूनियम का सिंबल हो गया एनपी हो जाएगा, एन स्मॉल पी, और प्लूटोनियम का पी स्मॉल यू. ये हम लोगों ने देखा modern symbol of the element जिसको जॉन्स जेकॉब्स बर्जिलियस साहब ने दिया था। अभी हम लोग एंशियंट देखते हैं तो एंशियंट जो सिंबल था एलिमेंट का वो इतना कॉम्प्लिकेट था, उसके अंदर काफी कॉम्प्लेक्सिटी थी, जिसको रिमेम्बर करना, मिसमराइज मेमोराइज करना काफी ही दिक्कत वाली थी। तो and easy to easy to use नहीं था, इजी टू रिमेम्बर नहीं था, तो इस कारण से वो सारी चीज़ों को छोड़ती छोड़ दी गई। बट हम लोग नॉलेज के लिए पढ़ेंगे कि क्या क्या थे एंशियंट सिंबल। तो एल्केमी यानी कि सेवनटीन सेंचुरी से पहले की बात है। एल्केमी किसको बोलते थे? जो chemistry जानते थे और chemistry से रिलेटेड जो काम करते थे वो एल्केमी कहलाते थे, समझ गए ना। और तो वो लोगों ने कुछ भी सिंबल तैयार किया था, लाइक गोल्ड का सिंबल ऐसा, कॉपर का सिंबल ऐसा, आयरन का ये हुआ, antimony, arsenic, silver, lead, tin, fire का सिंबल ट्रायंगल बनाकर, वाटर का सिंबल इस तरह से बनाकर, तो ये सिंबल तैयार किया था एल्केमी के द्वारा, ठीक है।
जब ग्रीक लोगों को, जब ग्रीक लोग chemistry से इंट्रोड्यूस हुए, जब chemistry ग्रीक लोगों तक पहुँची, तो उन लोगों ने भी एलिमेंट का सिंबल अपने अनुसार, अपनी सहूलियत के अनुसार तैयार किया और गोल्ड का सिंबल ऐसा कुछ बनाया, सिल्वर को इस तरह से दिखाया, आर्सेनिक को इस तरह से, सल्फर को इस तरह से, कॉपर को इस तरह से, वाटर का सिंबल ये था ग्रीक पीपल के अनुसार और सॉल्ट का सिंबल ये था ग्रीक पीपल के अनुसार। इसके बाद 1782 में एंटोन लेवोजियर साहब आते हैं और इन्होंने भी एलिमेंट को अपने तरह से सिंबलाइज किया, सिंबल दिया, ठीक है। तो इनके अनुसार सिंबल क्या था, आइए हम लोग देखते हैं। इनके अनुसार सिंबल था ये जो इन्वर्टेड ट्रायंगल बनाकर उन्होंने वाटर को दिखाया, ऑक्सीजन का सिंबल ये बताया, नाइट्रिक एसिड का सिंबल ऐसा बताया, नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री। तो ये एंटोन लेवोजियर साहब का बनाया गया सिंबल्स था फॉर द एलिमेंट. इसके बाद 1793 में डॉर्बेन ओलोफ है ना बर्जमैन साहब आते हैं और वो भी कुछ एलिमेंट्स का सिंबलाइज करते हैं, उसका सिंबल तैयार करते हैं। लाइक मेटल को, मेटल को उन्होंने कुछ इस तरह से दिखाया क्राउन करके, एसिड का सिंबल ऐसा बताया। अल्कलीज, अल्कलीज किसको कहते हैं? अल्कली कहते हैं पीरियोडिक टेबल में जो ग्रुप वन का एलिमेंट होता है, लाइक सोडियम है ना, पोटेशियम, ये सब जो एलिमेंट होते हैं ना उसको अल्कलीज कहा जाता है। अल्कलीज, अल्कलीज इनके अल्कलीज एक तरह से आप समझ सकते हैं कि अल्कलीज जो होता है वो बेस होता है, इनका जो, इनके भी ऑक्साइड जो होते हैं, इनके भी ऑक्साइड आपके बेस बनाएगा, वो आगे हम लोग जानेंगे। अल्कलीज एक तरह का बेसिंग होता है, <coughs> इनका ऑक्साइड बेस होगा, वो स्वाद में कैसा होगा, बीटर होगा। फिर सॉल्ट का सिंबल इस तरह से बताया बर्जमैन ने, जिंक का ये था, कोबाल्ट का, निकेल का। तो ये टॉर्बेन ओलोफ बर्जमैन ने जो है ना 1793 में एलिमेंट को अपनी तरफ से सिंबलाइज किया था। इसके बाद जो है आप देख सकते हैं कि 1780, थोड़ा सा हम लोग बैक चले जाए तो 1789 में, मतलब इनसे पहले जो है एक दूसरे साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम है जी एच हैसन फ्रेट्ज और एडिट, ये साहब भी आते हैं और कुछ अपने तरह से एलिमेंट को सिंबलाइज करते हैं। लाइक इस, ये जो सिंबल था वो लिक्विड का सिंबल है, लाइक कोई भी लिक्विड है तो ऐसा दिखाएँगे उसको। नाइट्रोजन के ऑक्साइड का जो सिंबल है वो इस तरह से इन्होंने बताया। गैस का सिंबल एक ये स्टैंडिंग लाइन और नाइट्रोजन ये ऑक्सीजन के ऑक्साइड, यहाँ ऑक्सीजन होगा, ऑक्सीजन के ऑक्साइड को उन्होंने इस तरह से सिंबलाइज किया।
सो, इसके बाद एटीन एटीन ज़ीरो एट में जॉन डाल्टन साहब आते हैं और है ना ये एटम से रिलेटेड काफ़ी अच्छी थ्योरी एटम से रिलेटेड चीज़ों पर ये डिस्कवरी कर रहे थे और इनकी एटॉमिक थ्योरी भी आती है जो एटम्स के बारे में काफ़ी कुछ एक्सप्लेन करती है जो आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो इन्होंने भी जो एलिमेंट थे उसको सिम्बलाइज करने की काफ़ी अच्छी ट्रायल करी और इनका भी कुछ जो सिंबल था वो इस तरह से था कि हाइड्रोजन का ये हो गया, ये नाइट्रोजन का सिंबल हो गया, कार्बन का सिंबल, ऑक्सीजन का सिंबल, फास्फोरस का, सल्फर, ये कॉपर, ये लेड, ये गोल्ड का सिंबल, सर्कल बना के जी लिख दीजिए, वाटर का सिंबल। तो ये सारे सिंबल जो एंशियंट सिंबल हैं उन सारे सिंबल को देखने के बाद आप एक चीज़ को समझ गए होंगे कि ये सारे सिंबल इतने डिफिकल्ट हैं कि इनको आप याद नहीं रख पाएंगे। That means एक तो आप for the point of view of retaining in the memory, memory में कैसे रखें याद करके, वो तो दिक्कत थी। साथ साथ ये काफ़ी लेंथी और कॉम्प्लेक्सिटी से भरा हुआ सिंबल था, इसलिए सारे चीज़ों को रिजेक्ट कर दिया गया। और बर्जिलियस साहब का जो नोमेनक्लेचर है, यानी कि एलिमेंट का जो नाम देने का जो तरीका है, वो काफ़ी पॉपुलैरिटी गेन करती है और काफ़ी अभी भी हम लोग उसी चीज़ का बर्जिलियस साहब का ही कॉन्सेप्ट को यूज़ करते हैं। बट ये ये हमारी हिस्ट्री है, हिस्ट्री है तो इसकी भी जानना, इसकी भी नॉलेज हमें होनी चाहिए। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम इससे आगे सीखेंगे। Thank you for watching.